भारतीय जनता पार्टी के ही नेता अटल बिहारी वाजपेयी साहब, वो खुद कहते थे, छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता, टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता। भारत अगर धर्मनिरपेक्ष नहीं है तो भारत बिल्कुल भारत नहीं है। लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी के बाद के नेता, जिनको कभी अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था राजधर्म का पालन करो, वो नरेंद्र मोदी आज जब उनकी कुर्सी पर बैठे हैं, उनकी जगह पर बैठे हैं, आज उन्हीं की तरह प्रधानमंत्री बनकर के बैठे हैं, तब अटल बिहारी वाजपेयी जो कहते थे छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता है, लेकिन नरेंद्र मोदी जी से ऐसा दिखता नहीं है कि विपक्ष के नेताओं के लिए भी वो वो कभी बड़े दिल से बात करें। विपक्ष के नेताओं की अगर प्रशंसा नहीं तो कम से कम इस तरह की बात ना करें कि खुद उनके ऊपर सवाल उठ जाए। नरेंद्र मोदी जी कल जो है वो बीजेपी के हेडक्वार्टर का उद्घाटन करने के लिए पहुँचे थे। अभी बीजेपी का हेडक्वार्टर जो दिल्ली में है उसको भी पाँच सितारा होटल माना जाता है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि फाइव स्टार होटल है और उसका और विस्तार किया जा रहा है, उसको और बड़ा बनाया जा रहा है। मोदी जी पहुँचे, मोदी जी ने पहुँच करके वहाँ पर लंबा चौड़ा भाषण दिया और उस भाषण में जो कहा वो कई सारी बातें मैंने आपके लिए निकाली है, मैं एक एक करके आपके सामने रखूँगा और इन बातों को आप सुनिए और सुन करके आप बताइए कि क्या ये वही अटल बिहारी वाजपेयी की बीजेपी है? उनके पास तो कम पावरफुल सत्ता थी, आज मोदी के पास में अटल बिहारी वाजपेयी से ज्यादा पावरफुल सत्ता है और उसके बावजूद आज ये व्यवहार देखिए आप। मैं कुछ एक चीजें आपके सामने रखता हूँ। मोदी जी देखिए आप, ये आज तक का स्क्रीनशॉट मैं कुछ एक आपके सामने रख रहा हूँ। मोदी जी कह रहे हैं कि सारे भ्रष्टाचारी, सारे भ्रष्टाचारी वो एक हो गए हैं। भारत में जितने भी भ्रष्टाचारी हैं वो सारे के सारे अब एक हो गए हैं बीजेपी से डर करके। अब बताइए, आप ये कहते हैं कि आपसे डर करके सारे भ्रष्टाचारियों ने जो है वो गठबंधन कर लिया है, तो विपक्ष को आप क्या कह रहे हैं? और जब आप खुद सत्ता में आए थे तब कितनी पार्टियों का गठबंधन था? सोचिए जरा इस बात को। वो बात अलग है कि सारे गठबंधन की पार्टियों का आप वोट खुद अपने आप से जो है वो हड़पते चले गए, अपने आप में मिक्स करते चले गए। और गठबंधन को जब लगा, गठबंधन में दूसरे साथियों को जब लगा कि बीजेपी तो हमको ही निकलने का काम कर रही है, मोदी जी तो हमको ही निकलने का काम कर रहे हैं, वो निकल लिए। और आज एनडीए के नाम पर केवल बीजेपी बची है। तो कमाल की बात यह है कि जब आप गठबंधन करें तो गठबंधन है, और दूसरे पार्टी अगर गठबंधन करें तो भ्रष्टाचारी है, दूसरे पार्टी अगर गठबंधन करे तो सांप बिच्छू ये हो जाते हैं। आप तो बहुत बार ऐसी बातें कहते हैं। उसके बाद में क्या कह रहे हैं सुनिए। उसके बाद में मोदी जी कह रहे हैं कि बीजेपी को डगर डगर पर भाई भतीजावाद से लड़ना है। अब मोदी जी ने ऐसा बना दिया है देश के लोगों के, देश के लोगों को माइंडसेट जो है वो बीजेपी ने ऐसा कर दिया है, उनको लगता है कि मोदी जी जो बोलेंगे देश के लोग उन्हीं पर यकीन करेंगे।
मोदी जी कह रहे हैं कि बीजेपी को डगर डगर पर भाई भतीजावाद से लड़ना है। यह नहीं बताया कि किसके भाई भतीजावाद से। वो कांग्रेस के भाई भतीजावाद पर जो है वो उंगली उठाते हैं, अखिलेश यादव के परिवार पर उंगली उठाते हैं, लालू प्रसाद यादव के परिवार पर उंगली उठाते हैं, उद्धव ठाकरे के परिवार पर उंगली उठाते हैं। लेकिन जरा ये फेरिस्त देखिए, जरा ये लिस्ट आप देखिए, अमित शाह से लेकर के जय शाह, उसके बाद में जो है राजनाथ से लेकर के उनके बेटे, आप इसमें गिनते चले जाइए कौन कौन से बड़े नाम हैं। अनुराग ठाकुर, कितने बड़े बड़े नाम जो है वो इसमें आपको दिखाई देंगे। और अनुराग ठाकुर का भी बेटा आ गया है। सिंधिया जो परिवारवाद था उसको अपने में ले आए और सिंधिया का बेटा भी अब राजनीति में है। उधर जो है वो शिवराज सिंह चौहान का बेटा राजनीति में है, वसुंधरा राजे का बेटा राजनीति में है, कैलाश विजयवर्गीय का बेटा राजनीति में है। और केवल राजनीति में जो है वो ऐसे वैसे नहीं है, बल्ला चला रहे हैं। कैलाश विजयवर्गीय के लड़के विधायक को तो आप जानते होंगे, बल्लेबाज। तो कमाल की बात यह है कि अपना भाई भतीजावाद वो नहीं दिखता, केवल गांधी परिवार में भतीजावाद है, अखिलेश यादव में, लालू प्रसाद यादव में ये चीजें दिखती हैं। दूसरा आप देखिए, ये कह रहे हैं कि भारत विरोधी जो शक्तियाँ हैं वो एकजुट होना स्वाभाविक है मेरी वजह से या उनकी सत्ता की वजह से, वो ये कहना चाह रहे थे। अब बताइए आप भारत के विपक्ष को आप ये क्यों मानते हैं? आज आप सत्ता में, कल वो सत्ता में रहेंगे, कल आप सत्ता में नहीं थे वो सत्ता में थे, तो उन्होंने देश को जो है वो यहाँ तक लेकर के आए ना। ऐसा तो नहीं था ना कि देश को जो है वो कहीं और लेकर के जा रहे थे, बनाया उन्होंने भी ना। आपसे पहले जो है वो इकोनॉमी कैसी चल रही थी, आज इकोनॉमी कैसी है। पहले गरीबी रेखा से कितने लोग बाहर आए और आज कितने लोग गरीबी रेखा के अंदर चले गए। तो क्या कहना चाहते हैं? ये कह रहे हैं कि भारत विरोधी शक्तियाँ, अब कौन सी भारत विरोधी शक्तियाँ हैं सोचिए जरा। दूसरी बात ये कह रहे हैं कि कांग्रेस शासन के दौरान बैंकों को लूटा। अब अपनी बात नहीं बता रहे हैं, अब बैंक क्या कह रहे हैं, अडानी के लिए बैंक सामने आकर के कह रहे हैं हम लोन देने के लिए तैयार हैं। अडानी जिसमें कोई पैसा डालने के लिए तैयार नहीं है, उसमें यहाँ के बैंक आकर के कह रहे हैं कि हम लोन देने के लिए तैयार हैं। एसबीआई और एलआईसी का पैसा, सरकारी पैसा जब अडानी की हालत खस्ता है तब भी उसके अंदर जा रहा है। अब बताइए इसको लूट कहेंगे कि क्या कहेंगे, बताइए इसको जरा। दूसरा देखिए आप, ये ये कमाल की बात है, ये आज तक चैनल ने भी खेल कर दिया। यहाँ पर लिखा है कि बीजेपी यूट्यूब ट्विटर हैंडल से बनी हुई नहीं है। मोदी जी कह रहे हैं, उनका जो पूरा बयान था वो मैंने सुना, उन्होंने कहा कि बीजेपी जो है वो टीवी स्क्रीन से, अखबार से निकली हुई पार्टी नहीं है। बीजेपी कोई यूट्यूब चैनल से और ट्विटर हैंडल से चलने वाली पार्टी नहीं है। कार्यकर्ता के ताकत के बदौलत, कार्यकर्ता की मेहनत के बदौलत बीजेपी चलती है।
इस बात को मोदी जी कह रहे थे, उन्होंने आज तक चैनल ने टीवी और अखबार का नाम हटा दिया, केवल यूट्यूब चैनल और ट्विटर का नाम रखा है। बताइए, सबसे ज़्यादा अमित शाह कहते हैं कि हम पलक झपकते ही जो है, हमारे इतने सारे व्हाट्सएप ग्रुप हैं तो सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया का प्रयोग तो आपने किया और सबसे ज़्यादा मिस कॉल वाली पार्टी कौन सी है? बताइए जरा इस बात को। लेकिन क्या बात कही जाती है? दूसरा आप आगे देखिए, इस पर मैं कुछ कह ही नहीं सकता हूँ। इस पर मोदी जी ने कहा कि बीजेपी को सांप्रदायिकता से लड़ना है। अब बताइए इसको क्या कहा जाए? जो है पूरे जो है वो दोपहर के अंदर दिया लेकर के चलना, वो वाली बात है। अब आगे देखिए आप, मोदी जी कह रहे हैं कि पहले के मुकाबले दो गुना केस दर्ज किए गए हैं। मोदी जी ने कहा कि पीएमएलए का, पीएमएल कानून के तहत जो है पहले 2004 से लेकर के 2014 के अंदर 5000 करोड़ रुपए जो है कांग्रेस ने वसूल किए, लेकिन हमने एक लाख करोड़ रुपए की संपत्ति जो है वो जब्त की है, दोगुनो केस कर दिए। पहले जो केस और हमारे यहाँ पर जो है पंद्रह गुना ज़्यादा लोग जो है गिरफ़्तार हुए, लेकिन ये बात नहीं बता रहे हैं कि सारे विपक्ष के नेता क्यों हैं। तो किस तरह से चीज़ें हो रही हैं। और, और एक ये आप और देखिए, ये लिखा है कि भारत का दुनिया के मंच पर आज भारत का डंका बज रहा है। बिल्कुल सही बात है और बजना भी चाहिए, गर्व भी होना चाहिए हर भारतीय होने के नाते। लेकिन एक खबर अगर कहीं से आ जाए और एक बीबीसी अगर कुछ छाप दे या एक कहीं से रिपोर्ट हंगर इंडेक्स की या कहीं से और कुछ आ जाए, फिर कहते हैं कि साहब ये तो बदनाम करने की अंतर्राष्ट्रीय साजिश हो रही है। तो कैसे चीज़ें चल रही हैं आपके सामने है, और फिर भी कहते हैं कि देखिए साहब विपक्ष जो है वो ऐसा है, नहीं तो हम ये कर दे वो कर दे। अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने वो इसी टाइम के लिए कहा था कि कोई छोटे मन से बड़ा नहीं होता है, लेकिन कैसे जो है वो अपने आप को बड़ा दिखाने की कोशिश हो रही है, ये सब आपके सामने है। तो बहरहाल इस वीडियो को शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए, शायद लोगों को समझ में आए बीजेपी के पास में काउंटर करने के लिए क्या कुछ है। मोदी जी जो अपने आप में इतने जो है वो अच्छे वक्ता माने जाते थे, लेकिन आज केवल और केवल जो है वो विपक्ष के ऊपर अपनी खुन्नस निकालने के अलावा या विपक्ष के ऊपर जो है वो केवल जो है उनको कटाक्ष करने के अलावा कोई मज़बूत ठोस चीज दिखती नहीं है। और ये विपक्ष अगर मज़बूत हो रहा है तो ये लोकतंत्र के लिए ही अच्छा है। आप तो इतने ताकतवर हैं, फिर और आज अटल बिहारी वाजपेयी भी इतने ताकतवर नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद वो क्या कहते थे और आज आप क्या कहते हैं। बीजेपी के नेता इस बात को सोचे। तो बहरहाल शेयर कीजिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे जरूर बताइए। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।